अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोगों ने class 10th math Miscellaneous Exercise का क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट करेंगे। ये Miscellaneous Exercise exercise number 3 का है, तो इसमें हम लोग करेंगे the simplest form filling the blanks है, the simplest form of the ratio. तो ये रेशियो में गिवन है, इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म हम लोगों ने करनी है। तो ये कैसे करेंगे हम लोग, तो ये हमें रेशियो गिवन है, इसको मैं अभी कॉपी पे नोट, पेज पे नोट करती हूँ, उसके बाद आप लोगों को साथ साथ समझाऊंगी। तो स्टूडेंट्स हमने इसका सिंपलेस्ट फॉर्म बताना है, हम लोग कैसे करेंगे। सबसे पहले x प्लस वाई और ये x square plus x y plus y square as it is उतार लेंगे। उसके बाद नीचे x cube minus y cube में क्या करेंगे, एक्स माइनस वाई। तो ये फॉर्मूला कैसे ओपन होगा, सबके साथ प्लस लगेगा। तो ये देख लीजिए, फॉर्मूला मैंने आपको पहले बताया, ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे। हमारे पास जो रिमेनिंग टर्म है वो क्या रह जाएगा, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई। तो सिंपलेस्ट फॉर्म ये है और ये आप लोगों का आंसर है objective number filling the blanks के पार्ट नंबर वन का। उसके बाद स्टूडेंट सेकंड है कि in a ratio x ratio y x is called. X को हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, आप लोगों ने बात याद रखनी, एंटीसीडेंट कहते हैं। एक्स हमेशा एंटीसीडेंट होता है और जो वाई होता है यानी जो सेकंड टर्म होती है जो एक्स के साथ हमारी होगी, यानी ए, यहाँ पे सेकंड थर्ड को देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ in a ratio A ratio B, B is called, B को क्या कहेंगे, कंसिक्वेंट बोल देंगे हम लोग। तो यहाँ पे आप लोगों ने फिल कर लेना। उसके बाद फोर्थ है हमारे पास in a proportional A ratio B proportion X ratio Y, A and Y are called. जो लास्ट वाली जो आपस जो एक्सटीरियर जो पॉइंट्स होती है यानी जो ए और एक्स वाई है ये सबसे क्या एंड में है, और जो मिड वाली होती है उसको मीन बोलते हैं, जो लास्ट वाली होती है टू उनको क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम बोलते हैं। तो यहाँ पे ए और वाई के लिए आप लोग क्या लिखेंगे, A and Y is called extremes. उसके बाद यहाँ पे है कि इन अ प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल हमें दिया हुआ है P ratio Q proportion ratio N ratio Q, sorry ये मेरे पास पी क्यू एम एन दिया हुआ है रेशियो के साथ। तो हमें कहा हुआ है कि क्यू एंड एम क्या है, मिड वाली है, तो इट मीन्स ये क्या है, मीन है। In a proportional seven ratio four proportional P ratio eight, P P की वैल्यू फाइंड आउट करनी जबकि सेवन फोर एट हमें गिवन है, तो इसको भी हम लोग सॉल्व करके देखेंगे। तो स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन हमें गिवन है, हमने इसमें से पी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। Product of extreme, product of mean, product of extreme देख लीजिए, मैंने अभी आप लोगों को बताया कि बाहर वाली जो टर्म होती है इनको बोलते हैं एक्सट्रीम्स, तो आप लोग उसमें ये जो बाहर वाली टर्म्स होती हैं उनको एक्सट्रीम बोलते हैं, और जो मिड वाली होती है उनको क्या बोलते हैं, मीन बोलते हैं। एक्सट्रीम को मल्टीप्लाई करेंगे सेवन को एट से और फोर को पी से मल्टीप्लाई करना है। सेवन को एट से मल्टीप्लाई करने से पहले हम लोग इस फोर को यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं और पी की वैल्यू अलहदा कर लेते हैं, पी को अलहदा कर देते हैं। सेवन फोर से ट्वेंटी एट और फोर को डिवाइड करना है ट्वेंटी एट पे फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो पी की वैल्यू क्या आ गई है सेवन, तो it means it this is your answer.
of question number 3 part 6। तो ये आप लोगों के पार्ट 6 का आंसर है। अब मैं आप लोगों को पार्ट 7 कराती हूँ। तो जैसे कि स्टूडेंट्स मैंने आप लोगों को पहले बताया मेरे पास यहाँ पे बड़ी बुक मौजूद नहीं है, लेकिन मैंने आप लोगों को ऑब्जेक्टिव समझाना था इसलिए मैंने यहाँ पे, अ, की बुक का यूज़ किया है। तो आप लोग इससे माइंड ना करें क्योंकि मेरे पास बड़ी बुक मौजूद नहीं है, नहीं तो मैं, अ, नाइन्थ की जो बुक है उसका मैं बड़ी बुक से कराती हूँ। तो उसके बाद अब चलते हैं पे, अ, ऑब्जेक्टिव नंबर 7 पे। If 6 ratio M proportion 9 ratio 12 then M की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे ये भी हम लोग सॉल्व करके दिखाएंगे। तो इसलिए मैं क्वेश्चन का सोल्यूशन कराती हूँ ताकि आप लोगों को सही तरह से समझा सकूँ। ये है मेरे पास। अब इसमें से हम लोग product of extreme product of mean करेंगे। Product of extreme is equal to product of mean. तो सबसे पहले एक्सट्रीम यानी बाहर वाले टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे, 6 को मल्टीप्लाई करेंगे 12 से और एम को मल्टीप्लाई करेंगे 9 से। 6 को और 12 से करने से पहले हम लोग क्या कर लेंगे, 9 को यहाँ शिफ्ट कर देंगे और एम को अलहदा कर लेते हैं। अ, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और टू फोर ज़ा एट। It means M की वैल्यू क्या आ गई है, 8 and this is your answer of objective number seventh. उसके बाद हमें कहा हुआ है if x and y varies directly, x और वाई क्या है, डायरेक्टली वेरीज करते हैं। तो एक्स हमारे पास किसके बराबर है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटा लें आप लोग और यहाँ पे के लगा दें तो x equal to के वाई, एक्स हमारे पास किसके बराबर हो जाएगा, के वाई के बराबर हो जाएगा। उसके बाद नाइन्थ है हमारे पास if y varies inversely as u cube, तो वाई हमारे पास किससे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, you cube के, तो हमने फाइंड आउट करना है you cube को। तो हमें ये कहा हुआ है कि y varies inversely as u cube, y, sorry v है, we is equal to, अ, मैं गलती से वाई वाई पढ़ी थी तो ये वी है। अ, अब हम लोगों ने क्या करना है, प्रोपोर्शनलिटी का अ, कांस्टेंट को प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटा के कांस्टेंट लगाएंगे एक और यहाँ पे you cube लिखेंगे। हम लोगों ने you cube को फाइंड आउट करना है, हमें वी नहीं चाहिए, तो u cube equal to v को यहाँ पे डिवाइड कर देंगे के नीचे, तो हमारे पास यू किसके बराबर आ जाएगा, के बाई we के बराबर आ जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये पार्ट भी आपको समझ आ गया होगा। अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट नंबर, अ, टेंथ कराऊंगी। तो अब आप लोग इस बुक से, अ, इस बुक को देखेंगे तो यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, के बाय we आता है क्योंकि हमारे पास जो you cube है वो, अ, डिवाइड के फॉर्म में था, इसको हम लोग मल्टीप्लाई के फॉर्म में करेंगे तो हमारे पास वी नीचे आ जाएगा। अब उसके बाद है पार्ट नंबर 10, जैसे मैं आप, आप लोगों को कहा है कि if W varies inversely as P square then K को फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट्स हमें ये कहा हुआ है तो हमने क्या फाइंड आउट करना है, के को, अ, के को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, पी स्क्वायर को यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, W, uh, P square equal to K, यानी के की वैल्यू क्या आ गई, डब्ल्यू पी स्क्वायर आ गई and this is your answer. इसको आप लोग पी स्क्वायर डब्ल्यू लिखें या फिर डब्ल्यू पी स्क्वायर लिखें तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों आप लोगों के करेक्ट ऑप्शंस हैं। अब करना है पार्ट नंबर 11, a third proportional of 12 and 4, 12 and 4 का थर्ड प्रोपोर्शनल फाइंड आउट करना है। ये भी हम लोग क्या करेंगे, अ, कुछ सॉल्व करके करेंगे। तो हमने 12 और, अ, 4 का थर्ड प्रोपोर्शनल निकालना है। 12 है ratio 4 ratio, uh, proportional, uh, 4 ratio, सबसे पहले थर्ड प्रोपोर्शनल मैं यहाँ पे लेट कर रही हूँ, x, let x be third proportional.
थर्ड प्रोपोर्शनल। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे लास्ट में एक्स रख लिया। उसके बाद product of extreme, product of mean, product of extreme में ट्वेल्व मल्टीप्लाई एक्स होगा और प्रोडक्ट ऑफ मीन में फोर मल्टीप्लाई फोर होगा। एक्स को एक तरफ कर लें और ट्वेल्व को फोर, सिक्सटीन से डिवाइड कर लें, यानी फोर फोर से, तो फोर थ्री ज़ा twelve, three, four by three, sorry three और फोर से कैंसिल ही हो सकता है। तो इट मीन्स हमारा आंसर क्या है, फोर बाई थ्री, और ये हमारा थर्ड प्रोपोर्शनल निकल आया है। तो यहाँ पे पार्ट नंबर अलेवन पे आप लोगों का ऑप्शन आएगा फोर, फोर बाई थ्री। तो यहाँ पे आप लोग लिख लें अपनी बुक पे, बड़ी बुक पे। उसके बाद हमारे पास ट्वेल्व, पार्ट नंबर अलेवन, ट्वेल्व के बाद है, अलेवन के बाद है four twelve, third proportional of fifteen six and five is third proportional निकालना है फिफ्टीन सिक्स और फाइव का। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो क्वेश्चन गिवन है ये थोड़ा सा रॉन्ग दिया हुआ है, यहाँ पे फोर्थ प्रोपोर्शनल आना चाहिए क्योंकि थर्ड प्रोपोर्शनल में हमेशा हम लोग क्या करते हैं, टू टर्म्स को, टू टर्म्स होती है हमारे पास, जिस तरह ये ट्वेल्व और फोर्थ है, अब यहाँ पे थ्री टर्म्स है तो इट मीन्स हमने फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालना है, तो इसको हम लोग सॉल्व करके करेंगे। तो फोर्थ प्रोपोर्शनल हम लोगों को निकालना है, ये मैंने लिख लिया क्वेश्चन। फिफ्टीन को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे और सिक्स को फाइव से, और वाई को फाइंड आउट करना है फोर्थ प्रोपोर्शनल को, तो फिफ्टीन को फाइव, सिक्स ओवर फाइव से डिवाइड कर दें, फिफ्टीन फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, इट मीन्स वाई की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई है, टू आ गई, यानी फोर्थ प्रोपोर्शनल हमारा क्या है इसका टू है। तो स्टूडेंट जैसे कि मैंने आपको बताया जब भी तीन हमारे पास टर्म्स गिवन हो तो उसमें हम लोग फोर्थ प्रोपोर्शनल करते हैं, थर्ड प्रोपोर्शनल हमेशा टू टर्म्स में होती है। तो इस, ये, इस, इस आंसर को आप लोगों ने अपनी बड़ी बुक पे नोट कर लेना है, साथ साथ ये मैंने आपको समझा के किया है। इसके बाद हमारे पास है part number thirteen, the mean proportional of four M square N four and P six is, हमने मीन प्रोपोर्शनल फाइंड आउट करना है, यानी मिड वाली टर्म्स को फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने ये पार्ट नोट कर लिया, उसके बाद यहाँ पे लेट भी कर लिया है कि मीन प्रोपोर्शनल हमारे पास मिड वाली एक्स है। अब product of extreme, product, mean product of extreme, extremes को एक्सट्रीम से करेंगे, multiply P raise to power six equal to X को एक्स से करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, और ये मेरे पास four M square and four P raise to power six equal to X square. इसके बाद हम लोग, अ, हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, अंडर रूट लेंगे, taking square root four M square and four P six equal to X square under root. तो फोर का, फोर किसका अंडर रूट होता है, टू का, टू का स्क्वायर जब हम लोग करें तो स्क्वायर अंडर रूट से कैंसिल हो जाएगा, यानी टू आ जाएगा, और ये हमारे पास टू अंडर रूट की टू से कैंसिल हो जाएगा, एम आ जाएगा यहाँ पे, और ये फोर है, फोर टू कितना ज़्यादा फोर होता है, टू टू ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे एन की पावर क्या बच जाएगी, स्क्वायर बच जाएगी, और पी रेस्ट टू पावर सिक्स है, टू कितना ज़्यादा सिक्स होता है, टू थ्री ज़्यादा सिक्स होता है, इट मीन्स पी की वैल्यू हम लोग क्या लिख देंगे, पी की वैल्यू हम लोग सिक्स लिख देंगे। तो ये देख लीजिए पी की वैल्यू सिक्स की जगह हम लोग क्या लिख देंगे, टू कितना ज़्यादा सिक्स होता है, थ्री ज़्यादा, तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, और एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई मीन प्रोपोर्शनल Two m n square p cube. इसको हमेशा आप लोग प्लस माइनस साइन के साथ दिखते हैं। तो स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को दोबारा बता दूं हम लोगों ने क्या किया। सबसे पहले हम लोगों ने लेट किया, उसके बाद हम लोगों ने स्केयर लिया और स्केयर के ऊपर अंडर रूट लिया, taking under root. Under root में आप लोगों ने बात याद रखनी, अंडर रूट की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू होती है। तो एम का स्केयर था, एम का स्केयर तो one by two, two two से कैंसिल, एम की पावर वन आ गई। एन की पावर फोर थी, इसकी अंडर रूट की पावर वन बाई टू होती है, टू टू ज़ा फोर, एन की पावर क्या आ गई, स्केयर आ गई। तो इस तरह करके हमने पी सिक्स को भी किया है। तो उम्मीद करती हूँ ये पार्ट भी आपको समझ आ गया होगा। अब मैं आप लोगों को पार्ट नंबर फोर्टीन कराऊंगी। पार्ट नंबर फोर्टीन है कि the continued proportional of four m and nine is. Four m and nine का हम लोगों ने क्या करें, कंटिन्यूड प्रोपोर्शनल निकालना है। तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने बात याद रखनी, मीन प्रोपोर्शनल और कंटिन्यूड प्रोपोर्शनल ज़्यादा फर्क नहीं है, बल्कि सिर्फ ये फ़र्क है कि हमें कंटिन्यूड प्रोपोर्शनल मिड वाली टर्म दी होती है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं आगे फर्दर। मिड वाली टर्म मीन को लिखेंगे, एम को लिखेंगे two times, product of extreme product of mean, M को एम से करेंगे एम स्केयर आ जाएगा, फोर नाइन से थर्टी सिक्स। आप लोग क्या करेंगे, अब हमें एम चाहिए सिंपल एम, तो हम लोग इधर क्या कर लेंगे, स्केयर ले लेंगे, under root square under root से कैंसिल, अंडर रूट ले लिया हम लोगों ने, यहाँ पे भी कैंसिल होता है। तो उसके बाद यहाँ पे थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का जब हम लोग करेंगे तो सिक्स को जब टू टाइम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आता है, सिक्स टू टाइम्स, तो स्केयर अंडर रूट से कैंसिल, और एम की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, plus minus six, plus minus six. Mean और कंटिन्यू, मीन और कंटिन्यू में आपने बात याद रखनी, प्लस माइनस साइन साथ लगाते हैं और इसमें हमेशा मिड वाले टर्म्स को फाइंड आउट करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आए तो लाइक करें, दूसरों के साथ भी शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।